अब हम डिस्कस करेंगे Frictional electricity का ओरिजिन कैसे हुआ। जो भी Frictional electricity हमें मिली थी रब करने में ग्लास रॉड और सिल्क को, तो वो कहाँ से शुरू हुई, हमें वो मिलती कहाँ से है, वो स्टार्ट क्यों हुई, तो वो हम इस टॉपिक में कवर करेंगे। When two bodies are rubbed with each other they get electrified. जब हम किसी भी दो बॉडीज़ को रब करते हैं एक साथ, एक दूसरे के साथ, तो वो इलेक्ट्रीफाई हो जाती हैं, उनमें इलेक्ट्रिक चार्ज डेवलप हो जाता है। तो ये क्यों होता है? ये सिंपली होता है इलेक्ट्रॉन्स के ट्रांसफ़र की वजह से। ये जो भी हमारे पास इलेक्ट्रिसिटी मिलती है वो इलेक्ट्रॉन्स के ट्रांसफ़र की वजह से मिलती है, और इस चीज़ को हम एक्सप्लेन करेंगे with the help of atomic model. हमें पता है कि एटॉमिक मॉडल ने ये बताया कि हमारे पास एक पॉजिटिव न्यूक्लियस होता है, इसमें प्रोटॉन्स होते हैं और न्यूट्रॉन्स होते हैं, और ये जो प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स हैं ये न्यूक्लियस के साथ न्यूक्लियर फोर्स से बाइंड होते हैं। इन ये जो प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स हैं इनको न्यूक्लियस ने न्यूक्लियर फोर्स से पकड़ा हुआ है। और ये भी पता है हमें कि जो इलेक्ट्रॉन है वो एक ऑर्बिट में रोटेट हो रहा है न्यूक्लियस के अराउंड। जैसे हमारा, हमारा अर्थ जो है वो सन के अराउंड मूव होता है, उसी तरह जो इलेक्ट्रॉन है वो न्यूक्लियस के अराउंड मूव होता है। और इलेक्ट्रॉन और न्यूक्लियस के बीच में जो फोर्स है वो Electrostatic फोर्स है, मतलब जिस फोर्स से न्यूक्लियस ने इलेक्ट्रॉन को पकड़ रखा है वो है Electrostatic फोर्स। अब जो इलेक्ट्रॉन ही क्यों ट्रांसफ़र होता है, जब कोई भी बॉडी चार्ज होती है तो वो प्रोटॉन क्यों नहीं जाता या न्यूट्रॉन क्यों नहीं जाता, सिर्फ इलेक्ट्रॉन ही क्यों जाता है? क्योंकि ये जो इलेक्ट्रिक Electrostatic फोर्स है न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन में, ये कम होता है as compare to nuclear force. जो न्यूक्लियस है उसे प्रोटॉन और न्यूट्रॉन बहुत ज़्यादा प्यारे हैं, वो उसके साथ बहुत अच्छा प्यार है उसका, तो वो उसे जाने नहीं, नहीं देता, वो उसे बहुत अपने पास रखता है। और जो इलेक्ट्रॉन है उसके साथ उसकी दोस्ती थोड़ी कम है, तो वो कहता है कि, कि तू जा, अ, मैं तुझे ट्रांसफ़र कर देता हूँ और इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर दे। लेकिन वो प्रोटॉन या न्यूट्रॉन को नहीं जाने देता, क्योंकि जो न्यूक्लियर फोर्स है न्यूक्लियस और प्रोटॉन में या न्यूट्रॉन में बहुत ज़्यादा होता है वो।
अब energy required to remove an electron from the atom depends upon how tightly it is bound to the nucleus. अब कितनी एनर्जी हमें चाहिए किसी भी इलेक्ट्रॉन को किसी एटम से रिमूव करने के लिए, वो डिपेंड करती है कि वो इलेक्ट्रॉन जो है उस न्यूक्लियस न्यूक्लियस के साथ कितनी टाइटली जुड़ा हुआ है। जितनी टाइटली जुड़ा होगा इलेक्ट्रॉन उतनी ज़्यादा हमें एनर्जी लगानी पड़ेगी। जितना कम टाइटली बाउंड होगा या कि जितना कम उससे न्यूक्लियस से वो जुड़ा होगा उतनी कम हमें एनर्जी लगानी पड़ेगी। अब हम देखते हैं कि जो ग्लास रॉड और सिल्क पे जो चार्ज था वो कैसे अपीयर हुआ। हमने देखा था कि ग्लास रॉड को जब हमने सिल्क के साथ रब किया था तो ग्लास रॉड पे पॉजिटिव हुआ, सिल्क नेगेटिवली चार्ज हो गया था। अब जब हमने उन्हें रब किया तो हमें हमारे पास वो फ्रिक्शन फ्रिक्शन पैदा हुआ उनमें, और उस फ्रिक्शन को ओवरकम करने के लिए उसके ऑपोजिट भी हम एक एनर्जी लगाएंगे, हमें एनर्जी चाहिए to overcome friction between them. अब इस एनर्जी को हम कैसे लगाते हैं? हम इस उस फ्रिक्शन को ओवरकम करने के लिए एक इलेक्ट्रॉन को रिमूव कर देंगे, या तो ग्लास रॉड से रिमूव कर दो या सिल्क से रिमूव कर दो। This energy tends to remove electrons from both the glass rod and silk. जो एनर्जी लगती है फ्रिक्शन को ओवरकम करने के लिए, तो वो जो एनर्जी है वो या तो ग्लास रॉड से इलेक्ट्रॉन निकाल सकती है या सिल्क में से। लेकिन हमें जो मिलता है कंक्लूजन वो ये है कि जो ग्लास रॉड है वो इलेक्ट्रॉन दे, देता है और ख़ुद पॉजिटिवली चार्ज हो जाता है, और जो सिल्क है वो ग्लास रॉड से इलेक्ट्रॉन ले लेता है और ख़ुद नेगेटिवली चार्ज हो जाता है। अब ये क्यों हुआ? क्योंकि ग्लास रॉड में जो इलेक्ट्रॉन्स थे वो इतने टाइटली बाउंड नहीं थे इलेक्ट्रॉन्स से जितना कि सिल्क वाले इलेक्ट्रॉन्स न्यूक्लियस से बाउंड हैं। इसी वजह से जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो ग्लास रॉड से सिल्क में चले जाते हैं। मतलब हमें लास्ट में यही कंक्लूजन हुआ कि जो चार्ज हमें इलेक्ट्रिसिटी मिली या चार्ज मिला था सिल्क और ग्लास रॉड के ऊपर, वो सिंपली इलेक्ट्रॉन के ट्रांसफ़र की वजह से मिला था। अब एक और चीज़ हमें ध्यान में रखनी है कि जब हम रब करते हैं किसी भी दो ऑब्जेक्ट्स को, तो जो मास होता है दोनों ऑब्जेक्ट का वो चेंज हो जाता है जब वो दोनों ऑब्जेक्ट्स पॉजिटिवली चार्ज हो जाएं चाहे या फिर नेगेटिवली चार्ज हो जाए। जैसे कि अगर हमने ग्लास रॉड को सिल्क के साथ रब करवाया था तो उनका बाद में मास चेंज हो गया था। ये क्यों हुआ? क्योंकि जब हम जो इलेक्ट्रॉन है उसका एक फाइनाइट मास है, हम उसे कैलकुलेट कर सकते हैं उस मास को। तो जब कोई भी इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र हुआ किसी भी बॉडी से, तो जिस बॉडी से वो गया उसका मास कम हो जाएगा और जिस बॉडी में वो गया उसका बढ़ जाएगा। जैसे हमने ग्लास रॉड को सिल्क के साथ रब किया था तो ग्लास रॉड हमारी पॉजिटिवली चार्ज हो गई, उसमें से इलेक्ट्रॉन चला गया, तो जो ओरिजिनल मास था ग्लास रॉड का वो ज़्यादा था पॉजिटिवली चार्ज्ड ग्लास रॉड से, और जो सिल्क था, सिल्क बाद में नेगेटिवली चार्ज हुआ था, तो सिल्क का जो ओरिजिनल मास था वो कम था नेगेटिवली चार्ज्ड सिल्क से, क्योंकि जो नेगेटिवली चार्ज्ड सिल्क है उसके पास एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है ओरिजिनल सिल्क से। तो यही हमें कंक्लूजन मिला था कि on rubbing masses of both the objects change because electrons have a small finite mass. जो मास होता है किसी भी पॉजिटिवली चार्ज बॉडी का वो अपनी ओरिजिनल जो बॉडी थी उससे कम होगा, और जो मास होगा नेगेटिवली चार्ज बॉडी का वो ग्रेटर होगा अपने ओरिजिनल मास से। ये क्यों हुआ? क्योंकि कम क्यों हुआ? क्योंकि उन, उसमें इलेक्ट्रॉन चला गया, और जिसमें बढ़ा वो इसलिए बढ़ा क्योंकि उसमें एक एक इलेक्ट्रॉन ऐड हो गया। अब नेक्स्ट टॉपिक हम करते हैं electrostatic induction. Electrostatic induction is the temporary electrification of a conductor when a charged body is brought near it. ये सिंपली एक टेम्पररी इलेक्ट्रिफिकेशन होता है, मतलब अगर हम किसी कंडक्टर को टेम्पररी बेसिस पे चार्ज कर दें, जब हम उसके पास किसी चार्ज्ड बॉडी को लेकर आए तब electrostatic induction होता है। हमारे पास एक न्यूट्रल बॉडी है, ये जो बॉडी है ये हमने न्यूट्रल ले ली और इसके पास हम कोई चार्ज्ड बॉडी लेकर आए तो उसकी वजह से इस बॉडी के ऊपर जो न्यूट्रल बॉडी थी इस पे भी कुछ चार्ज प्रेजेंट हो गया, मतलब इस पे कुछ चार्ज इंड्यूस हो गया, तो हमें इस प्रोसेस को हम electrostatic induction कहते हैं। It is the temporary electrification of a conductor when a charged body is brought near it. और ये जो electrostatic induction है ये टेम्पररी बेसिस पे होता है, ये कभी परमानेंट नहीं होगा। मतलब ऐसा नहीं है कि अगर हम किसी चार्ज्ड बॉडी को किसी न्यूट्रल बॉडी के पास लेकर आएँ तो वो हमेशा के लिए चार्ज्ड रहेगा, मतलब वो टेम्पररी होगा, कभी वो चेंज भी हो सकता है।
अब ये electrostatic induction एक्सप्लेन करने से पहले हम कंडक्शन, electrostatic conduction देख लेते हैं। ये क्या है? It is a process of charging a neutral object by bringing it in contact of a charged body. हमने एक न्यूट्रल बॉडी ली थी, उसके पास चार्ज्ड चीज़ लेकर आए, चार्ज्ड ऑब्जेक्ट लेकर आए थे और उसे चार्ज करवाया था। ये था electrostatic induction में। लेकिन ये जो कंडक्शन है इसमें हमने एक न्यूट्रल बॉडी के कांटेक्ट में लेकर आए, हमने उन्हें एक्चुअल में टच करवाया। जो चार्ज्ड बॉडी होगी उसे हमने न्यूट्रल बॉडी के साथ टच करवाया और न्यूट्रल बॉडी के ऊपर एक चार्ज डेवलप हो गया, इसे हम कंडक्शन कहेंगे। जो electrostatic induction होता है उसमें एक्चुअल टचिंग नहीं होती चार्ज्ड बॉडी और न्यूट्रल बॉडी की, लेकिन कंडक्शन प्रोसेस में हम एक्चुअल में टच करते हैं, चार्ज्ड बॉडी को टच करवाते हैं, कांटेक्ट में लेकर आते हैं न्यूट्रल बॉडी से। अब हम electrostatic induction का एक्चुअल मैकेनिज्म देख लेंगे, एक एक्सपेरिमेंट करेंगे हम। हमने दो स्फीयर्स लिए, ठीक है, टू मेटल स्फीयर्स लिए हमने और उनको एक साथ जोड़ा और इन दोनों मेटल स्फीयर्स को हमने इंसुलेटिंग स्टैंड पे लिया। अब हम क्या करेंगे, सेकंड स्टेप हमारा होगा कि हमने एक पॉजिटिवली चार्ज्ड ग्लास रॉड इन दोनों के पास लेकर आए। हमने टच नहीं करवाया इन दोनों को, ये जो ग्लास रॉड है और स्फीयर्स को, स्फीयर को ग्लास रॉड के साथ टच नहीं करवाया, हमने इंडक्शन करना है, इंड्यूस करना है चार्ज, तो हम उसे उसके पास लेकर जाएंगे, उसे टच नहीं करवाया हमने। तो ये जो ग्लास रॉड थी वो पॉजिटिवली चार्ज्ड थी और उसकी वजह से जो ये वाला स्फीयर था इसके साइड पे नेगेटिव चार्ज आ गया, पॉजिटिव चार्ज ने नेगेटिव चार्ज को अपनी ओर खींचा और जो पॉजिटिव चार्जेस थे वो दूसरे स्फीयर के दूसरे एंड पे दिखने लग गए, क्योंकि इस पॉजिटिव चार्ज रॉड ने पॉजिटिव चार्जेस को रिपेल किया और वो दूसरी साइड चले गए, उसने नेगेटिव चार्जेस को अट्रैक्ट किया और इस साइड पे आ गए। अब थर्ड स्टेप जो है वो हम ये करेंगे कि हमने दूसरे स्फीयर को थोड़ा सा सेपरेट आउट किया ये वाले स्फीयर से और ये जो ग्लास रॉड है इसे उसके पास ही रखा। तो इस स्टेप में यही है कि we have separated the spheres by holding the rod with left sphere. अब फोर्थ स्टेप हमारा ये है कि हमने अब ग्लास रॉड को हटा दिया। जो हमारे पास ग्लास रॉड थी वो हमने फोर्थ स्टेप में ग्लास रॉड हटा दी और उसके बाद हमने फिफ्थ स्टेप ये किया कि हमने इन दोनों जो स्फीयर्स थे इनको बहुत दूर ले गए। पहले हमने क्या किया था, बहुत ही पास में थे तो इनके जो चार्जेस थे वो एक दूसरे के साइड में, एक दूसरे के पास आ गए। पहले क्या था कि जब हमारे पास ग्लास रॉड थी तो जो नेगेटिव चार्ज थे वो इस तरफ थे क्योंकि ग्लास रॉड ने उनको पकड़ रखा था, अपने तरफ अट्रैक्ट कर रखा था, और पॉजिटिव चार्ज दूसरे एंड पे थे क्योंकि उसे रिपल्शन फील हो रहा था इस ग्ला-, ग्लास रॉड से। लेकिन अब हमने ग्लास रॉड को हटा दिया तो क्या हुआ, जो ये जो चार्जेस डेवलप हुए थे स्फीयर्स पे, अब वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करने लगे। हमारे पास नेगेटिव चार्ज डेवलप हुआ था और पॉजिटिव चार्ज डेवलप हुआ था, तो ये एक दूसरे के पास आ गए। पहले नेगेटिव चार्ज हमारे पास इस तरफ था और पॉजिटिव चार्ज इस तरफ था, लेकिन अब जब हमने ग्लास रॉड को हटा दिया तो वो एक दूसरे के पास आ गए। अब हमने इन दोनों स्फीयर्स को सेपरेट कर दिया बहुत ज़्यादा डिस्टेंस पे। तो जब हम बहुत दूर ले गए इन स्फीयर्स को तो हमारे पास क्या मिला कि जो नेगेटिव चार्ज था वो भी यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो गया और जो पॉजिटिव चार्ज था वो भी यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो गया। तो ये था हमारा प्रोसेस electrostatic induction का। इस तरह से हमने चार्जेस को इंड्यूस कर दिया किसी भी बॉडी पे। हमने अभी क्या किया था, हमने electrostatic induction किया था दो मेटल स्फीयर्स को कांटेक्ट में लाकर और उनके पास एक पॉजिटिवली चार्ज्ड ग्लास रॉड लेकर आए थे। लेकिन अगर हमें सिर्फ एक मेटल स्फीयर मिले, हमारे पास सिर्फ एक मेटल स्फीयर हो और उसे हमें पॉजिटिवली चार्ज करना हो या नेगेटिवली चार्ज करना हो तो वो कैसे करेंगे, वो हम अब देखेंगे। अगर हमें किसी मेटल स्फीयर को मान लो पॉजिटिव चार्ज देना है तो हम एक न्यूट्रल मेटल स्फीयर लेंगे, उसके पास हम नेगेटिवली चार्ज्ड प्लास्टिक रॉड लेकर आएँगे। तो इससे क्या होगा कि जो लेफ्ट एंड है मेटल स्फीयर का वो पॉजिटिवली चार्ज हो जाएगा, क्योंकि ये जो नेगेटिवली चार्ज्ड ग्लास रॉड है वो पॉजिटिव चार्जेस को अट्रैक्ट करेगी और जो नेगेटिव चार्जेस हैं उन्हें रिपेल करके दूसरी एंड पे भेज देगी। सेकंड स्टेप हम क्या करेंगे, ये जो नेगेटिव चार्जेस थे इन्हें हमने इनकी अर्थिंग कर दी, इन्हें हमने ग्राउंड कर दिया ताकि जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो अर्थ में फ्लो हो जाएँ और जो हमारा मेटल स्फीयर है उस पर सिर्फ पॉजिटिव चार्ज प्रेजेंट हो रह-, रहेगा। थर्ड स्टेप में हमने ये जो ग्राउंडिंग की थी इसे हटा देंगे, अर्थिंग की थी हम उसे हटा देंगे और जो पॉजिटिव चार्ज है वो वहीं पे अपनी, अ, पोजीशन पे रहेंगे, लेफ्ट साइड पे ही रहेंगे, क्योंकि ये जो अभी ग्लास रॉड है इसने इन पॉजिटिव चार्जेस को अट्रैक्ट करके पकड़ रखा है। फोर्थ स्टेप में हम ग्लास रॉड को हटा देंगे और हम ये कंक्लूड करेंगे कि जो मेटल स्फीयर है इस पे जो पॉजिटिव चार्ज है वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। और इसी तरह हमारे पास एक पॉजिटिवली चार्ज्ड मेटल रॉड आ गया। पहले हमारे पास neutral metal rod, metal, sorry, metal sphere था, न्यूट्रल मेटल स्फीयर को हमने पॉजिटिवली चार्ज कर दिया। इसी तरह हम नेगेटिवली चार्ज भी कर सकते हैं। वहाँ पे हम क्या करेंगे, अगर हमें नेगेटिवली चार्ज करना है, जो हमने negative, negatively charged plastic rod ली थी वहाँ पे हम पॉजिटिवली चार्ज्ड ग्लास रॉड ले लेंगे और इसी तरह इसी बा-, बाकी जो प्रोसेसेस हैं वो सेम रहेंगे और एंड में हमें नेगेटिव चार्ज मिल जाएगा। गाइज इस वीडियो को हम यहीं पे एंड करेंगे। वीडियो को लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना और शेयर कर देना। Thank you.